नमस्कार दोस्तों मैं हूँ देवाशिस आज के इस वीडियो में हम उन्बॉक्सिंग और रिभ्यू करने वाल हैं आमरेंग के इस पोटेबूल ब्लूटूथ स्पिकर की जो की एक टेबूल लाप भी है दोस्तों इस पोटेबूल को मैंने टाटा किलिक से 1000 रुपय में खरीदा है और ये पोटेबूल आपको आमाजर में 1300 रुपय के करीब मिलेगा तो दोस्तों चलिए इस पोटेबूल की अन्बॉक्सिंग सुरू करते हैं दोस्तों बॉक्स की सामने के तरफ आप जैसे की देख सकते हैं गया है और उसके साथ साथ इसका कुछ फीचर लिखा गया है और उसके साथ साथ यहां पर बॉक्स में आपको क्या क्या चीज मिलेगी वहां पर बॉक्स कंटेट भी लिखा गया है दोस्तों यहां पर आप जैसे की देख सकते हैं यहां पर प्रोड़ॉट की MRP 1999 रुपे प्र निकाल लेते हैं दोस्तों बॉक्स के अंदर हमें ये चार चेंज भी लेगी एक तो आमारा स्पीकर दूसरा है उसका उजर मानौल और तीसरा है एक यूएसबी केबूल इसे चार्ज करने के लिए और चौता है और फिन केबूल जिसके थूर हम और इसमें आडियो इंपूट दे सकते हैं दोस्तों पहले बढ़ते हैं हम इसके यूजर मानौल के तरफ आप यहां पर जो यूजर मानौल में दिखाए दर आप किसी भी समय वीडियो को पहुच करके इसे पढ़ सकते हैं दोस्तों मैं आपको पहले से बता दूँ यूजर मानौल में आपको कोई भी वा तो एक charging pin दी गई है आप जिसके थूर इस device को चार्ज कर सकते हैं और यहाँ पर एक auxiliary pin दी गई है जिसके थूर आप audio input कर सकते हैं दोस्तों आप बढ़ते हैं हम हमारे speaker के तरफ इस speaker को हम इस polythene से निकाल लेते हैं आप देख सकते हैं यह speaker totally white color में constructed है और उसके साथ साथ यहाँ पर plastic finishing दे गई है और उसके साथ साथ यहाँ पर metal finishing दी गई है दोस्तों product की सामने के तरफ यहाँ पर आपको आंब्रेन की branding देखने को मिलेगा और यहाँ पर कुछ switch दी गई है यह बटन को दबा कर आप mode switch कर सकते हैं जैसे कि bluetooth mode auxiliary mode और HD card mode इसे यूज करके आप volume बढ़ा सकते हैं इसे यूज करके आप call receive कर सकते हैं इसे यूज करके आप आपका जो volume है उसे down कर सकते हैं और उसके करने के समय यूज कर सकते हैं दोस्तों product के इस साइड आपको तीन port देखने को मिलेगा यह है charging port यह है auxiliary pin input के लिए यूज कर सकते हैं आप auxiliary port और यहाँ पर micro SD card आप input कर सकते हैं दोस्तों product के नीचे के तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर on and off का switch दिया गया है और यहाँ पर चार rubber pad दिया गया है जिसे कि इस product को आप जब surface पर रखेगे आपको अच्छा grip मिलेगा और यहाँ पर एक hanging के लिए एक ring दिये गया है जिसे कि आप coolerI Pice के तरह use कर सकते हैं तो दोस्तों आप चलिए हम इस product को demonstrate करते हैं दोस्तों हम अमरे product को on करते हैं दोस्तों ओन करते हैं आपको इस तरह की sound देखने को मिलेगी तो आप चलिए दोस्तों इसमें हम मैं मेरा phone के Bluetooth को connect करके आपको कुछ गाना सुना देता हूँ कि इसका audio quality आपको कैसा मिलेगा दोस्तों अभी जो audio आप सुनने जा रहे हैं वो directly इस Bluetooth speaker से होगा जो आपको तोस्तों आप नहीं हैं आप! आपको इस दो में जोरी बाँ दोस्तों इस प्रोडॉट का जो स्पिकर का क्वालिटी है जैसे कि आप सुन सकते हैं बहुत ही अच्छा है और इस में से जो आपको बास मिलता है वो बहुत ही कमाल का है दोस्तों साउंट टेस्ट करते सहें मैंने आपको इस प्रोडॉट का कुछ और फिचर भी दिखा दिया था दोस्तों आप देखते हैं आप इस प्रोडॉट में LED लाइट के से जला सकते हैं आपको सिर्फ यहां पर ट्याप करने है और उसके बाद आपका LED लाइट जल करेंगा अब हम इसका डिमेबल फिचर के बारे में बात करते हैं दोस्तों इसमें आपको तीन को ट्याप करके रखना है और उसके बाद यहां पर ट्याप करना है चला जाएगा और उसके बाद आपको यहां पर ट्याप करना है color change करने के लिए दोस्तों इसमें आपको pulseating option में मिलता है जैसे कि आप देख सकते हैं यह pulseating option है दोस्तों अब बड़ते हैं इस product के usability के बारे में दोस्तों आप इस product को एक bluetooth speaker के साथ साथ आज हम decorative item एक table lamp के तरह भी use